Hello friends, welcome to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं मेथी बॉल्स, जिसे बनाना बहुत ही इजी है और ये खाने में बहुत ही टेस्टी भी लगते हैं फ्रेंड्स। इसे हम बिना ऑयल के आटे से बनाएंगे तो ये बहुत ही हेल्थी रेसिपी है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। और अगर फ्रेंड्स आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले प्लीज़ Hamida's Kitchen को सब्सक्राइब कर दीजिए और हमारे लेटेस्ट वीडियो के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें।
सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और प्रेस कीजिए बेल आइकॉन पर ताकि हमारी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे।
मेथी बॉल्स बनाने के लिए सबसे पहले हम एक बॉल में एक कप बाजरे का आटा लेंगे, आधा कप गेहूं का आटा, और इन दोनों को हमने छान लिया है। थोड़ी सी मेथी, इसे हमने कट कर लिया और फ्रेश पानी से धो लिया है। थोड़ी सी चॉप्ड धनिया, इसे भी हमने फ्रेश पानी से धो लिया है। एक बारीक चॉप्ड अनियन, दो हरी मिर्च चॉप्ड की हुई, half teaspoon red chilli powder, quarter teaspoon हल्दी पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून गरम मसाला, नमक स्वाद अनुसार, हाफ टी स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, ये ऑप्शनल है। अब इन सबको हम मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, आप मिक्स करने के लिए चम्मच का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन यह हाथों से ज़्यादा अच्छे से मिक्स हो सकता है, इसलिए हम इसमें हाथों का यूज़ कर रहे हैं। अब इसमें हम पानी डालेंगे, जितना हमें ज़रूरत हो उस हिसाब से हम इसमें पानी डालेंगे। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के हम इसका डो की तरह इसे तैयार कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमें इसे डो की तरह तैयार कर लिया है। देखिए फ्रेंड्स, हमने इसे डो की तरह तैयार कर लिया है और इसे हमने ना ज़्यादा टाइट रखा है और ना ज़्यादा ढीला रखा है। ये बिल्कुल नॉर्मल आटे की तरह हमने इसे गूंदा है। देखिए फ्रेंड्स, हमने अपने हाथ साफ़ पानी से वॉश कर लिए हैं। अब इसके हम बॉल्स बनाएंगे। इस तरीके से हम इन सारे डो के ऐसे छोटे-छोटे बॉल्स बना लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमने सारे मेथी बॉल्स बना लिए हैं। आप देख सकते हैं हमने ये छोटे-छोटे साइज़ के बनाए हैं। आप चाहे तो इसे बड़ा भी बना सकते हैं। अब इसे हम कुक करेंगे। अब ये हमने एक बर्तन में दो ग्लास पानी पाँच मिनट गर्म कर लिया था। अब इसमें हम छन्नी रखेंगे। ये फ्रेंड्स, छन्नी में हमने ऑयल लगा लिया है हल्का सा। अब इसके ऊपर जो हमने मेथी बॉल्स बनाए थे वो हम रख देंगे।
अब इसके ऊपर हम इस तरीके से ढक्कन लगा देंगे और इसे पाँच से सात मिनट तक पकने देंगे तेज आंच पर। सात मिनट बाद फ्रेंड्स, अब हम ढक्कन हटा के इसे चेक कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमारे मेथी बॉल्स का कलर है वो चेंज हो गया है। इसका मतलब ये हमारे कुक हो चुके हैं। आप ये ध्यान रखें, ये इसका साइन है। अगर आपको लग, लगे कि इसका कलर नहीं चेंज हुआ है, इसका मतलब आपके जो मेथी बॉल्स है वो सही से कुक नहीं हुए, तो आपको उसे थोड़ी देर और पकाना है। ये आपके गैस के फ्लेम के ऊपर डिपेंड करता है। अब इसे हम निकाल लेंगे छन्नी से बाहर और ठंडे होने के बाद इसे हम परोसेंगे।
लीजिए फ्रेंड्स, हमारे मेथी बॉल्स खाने के लिए बिल्कुल रेडी है। देखा फ्रेंड्स आपने, ये कितनी ईजिली बिना झंझट के बन जाते हैं और ये बहुत ही हेल्दी रेसिपी है फ्रेंड्स। हमने इसमें बिल्कुल भी ऑयल का यूज़ नहीं किया और ये आटे से बने हैं, तो आप इसे ईजिली घर पे बना के खा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप आज ही ट्राई करें इस सुपर हेल्थी और सुपर टेस्टी रेसिपी को। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और Hamida's Kitchen को सब्सक्राइब कीजिए और आप अपने प्यारे प्यारे कमेंट भी हमें भेज सकते हैं। तो अब हम आपको मिलेंगे अगली रेसिपी में, तब तक के लिए थैंक यू.